करेंगे exercise 4.1 का part 2 जिसमें question 5, 6 इसमें हमें question 5 में दिया हुए हमें determinant find out करना है question 6 में हमें determinant find out करना है matrix का question 7 में हमें x की value find out करनी है question 6 में हमें value find out करने है तो चलिए आज का session स्टार्ट करते है और इन questions को solve करते हैं चलिए अब हम question 5 स्टार्ट करते हैं और question 5 में भी हमें evaluate करने है determinant 3 into 3 के matrix so question 5 के 4 पार्ट है हम सबसे पहले ही post matrix का हम determinant find out करते हैं so हम लिखते है expanding along r1 and we will get a determinant समल लीजी है हमारे a matrix है और इसका determinant find out करना है जैसे कि मैंने आपको already introduction video में समझाया था कि जब भी आप determinant find out करें तो r11 को अगर आपने यहां पर 3 लिया है तो आप फिर इस column को नहीं लेंगे इनको लेंगे तो यह जीरो minus 1 5 minus 1 0 फिर यह आएगा आपका minus minus 1 यह minus 1 हुआ तो यह वाली column नहीं आएगी अब यह दोनों हम लेंगे यह minus 1 लिया तो इसको भूल जाएए यह दी लीजे और row 1 को नहीं देखेंगे आप इसको भूल जाएए रो 1 को भूल जाएए इसको भी और row 1 को भी आप सिर्फ यह और यह लेंगे ठीक है minus minus 1 into minus 5 minus minus का plus का 1 0 into 0 0 यह है minus minus 1 into 3 plus minus minus का 2 0 into minus 5 minus 0 into 3 ठीक है अब इसको हम solve करते हैं तो यह है 3 0 minus minus से minus cancel होगे तो 1 into 5 is 5 plus 1 बाहर रहेगा 0 यह रहा minus minus plus 1 into 3 is 3 minus 2 0 into minus 5 is 0 minus 0 into 3 is 0 ठीक है तो यह है 3 0 minus 5 is minus 5 plus 1 0 plus 3 is 3 minus 2 0 minus 0 is 0 ठीक है अब इसको और solve करते हैं तो यह 3 into minus 5 is minus 15 plus 3 into 1 is 3 minus 2 into 0 is 0 तो यह है minus 15 plus 3 minus plus minus 15 में से 3 किया तो कितना अचा है 12 दोनों में इस number कौन से बड़ा 15 15 किया है कौन से साइन माइनस को तो माइनस को तो माइनस लगा ते यह है हमारा इसका पूरा determinant तो इस matrix का determinant किया है that is minus 12 देखा आपने आपने कैसे 3 into 3 के matrix का determinant कितना easy तरीके से solve किया कुशनी करना पहले 3 लिया आपने फिर आप इस column को बूल जाए यह लिजे जिस भी row से आपने expand किया row 1 को तो आप row 1 के mattresses नहीं लेंगे so आपने 3 लिया तो आप row 1 को भूल जाए आप इन दोनों column में आ जाए फिर minus 1 लिया तो आप इसको भूल जाए इधर आईए 0 3 minus 1 0 फिर यह minus 2 लिया तो यह आप लेंगे 0 3 0 minus 1 यह नहीं minus 2 लिया तो आप 0 3 minus 1 0 करें no that is wrong और हम इसमें row 1 का कोई भी matrix क्यों ले रहे क्योंकि हम expand ही row 1 के according कर रहे है ठीक है so अब इसका next part पर चलते हैं अब इसका second question आप करेंगी यह आप आपको इसका determinant find out करना है हम expand कैसे कर रहे है row 1 के according तो हम इसका determinant find out करते हैं वैसे ही पहले हम r11 को लेंगे मतला अपना यह 3 और इसको column को भूल जाएंगी यह होगा 1 3 and minus 2 1 यह आएगा फिर minus minus 4 फिर यह इसको हम ले भूल जाएंगी आएगा 1 2 minus 2 1 फिर यह plus का 5 और plus का 5 आया तो इस column को लेंगे इन दोनों को लेंगे तो यह 1 2 1 3 अब इसको solve करते हैं तो यह 3 1 into 1 is 1 minus minus 2 into 3 minus minus plus 4 1 into 1 is 1 minus minus 2 into 2 plus 5 1 into 3 is 3 minus 2 into 1 is 2 अब इसको solve करते हैं यह 3 यह 1 minus minus plus 2 3 is a 6 plus 4 1 minus minus plus 2 into 4 plus 5 3 में इसे 2 गया तो बचा 1 ठीक है अब हम इसे आगे solve करते हैं यह 3 देखिए step by step करिए जाहें आपको ऐसे खोल कर इसको multiply अब वैसे ही करिए क्योंकि आपकी mistake होने की chances इसे कम रहेंगे और मैंने हमेशा आपको जब भी मैंने आपको हर session में बोला है कि math में mistake होने की chances बहुत होते हैं ध्यान से करिए एक-एक step को अराम से करिए यह आ है आपका इसका determinant देखिए कितना easy था आपने बहुत इसन तरीके से solve कर लिया बस आपको क्या धियान रखना है कि जब भी आप इसे solve करें तो इस बात का हमेशा धियान रखिए कि अगर आपने r11 लिया मतलब यह वाला number हमने लिया 3 तो हम यह वाली कॉलम लेंगे यह वाली कॉलम नहीं लेंगे देख सकते हैं अब आपको इसका थर्ड पार्ट काना और इसका भी टिटर्मिन फाइंड उट करना है यह मैं वैसे करेंगे जैसे हम नहीं किया पहले हम 0 लेंगे एक्सपेंड करें इसे r1 के अकॉर्णिंग फिर हम यह वाला नहीं लेंगे कॉलम वन हम यह दोनों कॉलम को लेंगे 0 3 माइनस 3 0 पिर यह माइनस 1 यह वन आया तो हम इसको नहीं इसको लेंगे minus 1 minus 2 minus 3 0 यह plus 2 plus 2 आया इसको नहीं लेंगे और इसको नहीं लेंगे minus 1 minus 2 0 3 यह minus 1 minus 2 0 3 अब हम इसको solve करते को 0 0 into 0 is 0 minus minus 3 into 3 minus 1 minus 1 into 0 is 0 minus minus 3 minus 2 plus 2 minus 1 into 3 minus 0 into minus 2 अब हम इसको और अच्छे से solve करते हैं जो यह 0 0 minus minus plus 3 3 is 9 minus 1 0 minus minus cancel होगे यहां पर minus है 3 to the 6 यह minus तो आएगा ना यह वाले minus cancel होगे plus 2 minus 1 into 3 is minus 3 minus minus plus तो यह तो 0 ही होगा इसको solve करते तो यह 0 into me 0 plus 9 is 9 minus 1 into me 0 minus 6 is minus 6 plus 2 into में minus 3 plus 0 is minus 3 0 into 9 is 0 minus minus plus 1 into 6 is 6 plus minus minus 3 to the 6 तो यह 0 plus 6 तो 6 होगे है और minus 6 चल रहा है तो यह है 0 इस matrix का इसका determinant क्या है आपका 0 आया है तो आपने यह दोना लिया फिर जब आपने 1 लिया तो आपने यह कॉलम नहीं लेना और यह रो नहीं लेना मतलब यह आपने क्या लिया और minus 1 minus 2 minus 3 0 फिर plus 2 फिर यह परस्ट और second कॉलम का यह वाला पार्ट ठीक है यह वाला और फिर आपने इससों सॉल्व करके अपने टरमिनेंट इसको भी आपने इसको भी हम वैसी बद शॉल्व करेंगे जैसे कि हमने पहले कर रहा है expand करेंगे R1 को R1 को हम expand करेंगे तो यह आए 2 पहले यह आए A11 फिर आए 2 minus 5 minus 1 0 देखे R2 expand कर रहे हैं तो यह और यह तो आप नहीं ले सकते हैं बट यह दोनों आप लेंगे R2 नहीं ले सकते हैं यह R2 expand करेंगे और R2 में ही column 1 भी आए तो इसलिए उसको भी ले सकते हैं पर यह माइनस minus 1 यह R2 का रहे है तो आप यह वाली column और यह वाला row नहीं ले सकते हैं तो आप लेंगे 0 3 minus 1 0 तो यह 0 3 minus 1 0 plus minus 2 अब यह minus चूल गिया है तो यह वाला column नहीं ले सकते हैं और यह वाली row नहीं ले सकते है row 1 क्योंकि row 1 से expand करें तो यह 0 2 3 minus 5 0 2 3 minus 5 अब हम इसे solve करतेंगे तो यह आए 2 0 into 2 minus minus 1 into में minus 5 minus minus plus 0 into 0 minus 3 into में minus 1 plus minus minus का 2 0 into में minus 5 minus 3 into में 2 ठीक है अब इसे आगे solve करते हैं तो यह आएगा 0 into 2 is 0 minus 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 कैंसे 5 बंस 5 plus यह minus minus plus था तो यह 1 आया यहाँ पर यहाँ पर भी 1 रहेगा यह आए 0 into 0 is 0 minus minus plus का 3 यह minus 2 0 into minus 5 पर जीरो minus 3 to 6 अब इसको आगे solve करते हैं तो यह 2 0 minus 5 is minus 5 plus 1 0 plus 3 is 3 minus 2 0 minus 6 is minus 6 2 into minus 5 is minus 10 3 into 1 is 3 minus minus plus 2 6 or 12 minus 10 plus 3 तो कितना आया 10 में से 3 गे तो बचा 7 दोने से नमबर कॉंसर बढ़ा 10 10 के आया 10 के आया कॉंसर माइस को तो माइस लगा यह plus 12 12 में से 7 गे तो कितना पुचा 5 दोने से नमबर कॉंसर बढ़ा 12 और यह वाली रो नी लिए, फिर हमने लिए 0, 3, minus 1, 0, फिर हमने minus 2 लिए, तो यह वाला column और यह वाला रो नी लिए, फिर हमने लिए 0, 2, 3, minus 5, ठीक है, और हमारा last में answer के आगए, 5, दियान ही कौर चीज करखना है, कि जब आप एक्स, एक्सपेंड करें, रो न को, तो यहाँ पर आएगा minus plus, ठीक है, रो टू को करेंगे, तो पहले आएगा minus plus minus, यह मैंने आपको इंट्रोडक्शन में पढ़ाया, उधर भी देख सकते हैं, चलिए, अब नेक्स वेशन के तरह बढ़ते हैं, उधर नेक्स, वेशन है, इस मैट्रिक्स का determinant find out करना है, तो हमें determinant find out करना है, इसका, expand करेंगे along R1, R1 से expand करें तो यहाँ 1, यह 1 लिया है, तो यह वाला लेंगे, क्योंकि R1 से expand करें तो R1 का लेंगे नी, और column 1 भी लेंगे, तो यहाँ 1, 4, minus 3, minus 9, यह आया है माइनस 1 यह वाला 1 लिया है तो R1 तो लेंगे नहीं और column 2 भी नहीं लेंगे तो हम लेंगे 2, 5 and minus 3 minus 9 फिर यह आएगा अपना plus का minus 2 जब यह last वाला A1, 3 लिया हमने row 1 का last के लिया माइनस 2 तो हम नहीं यह वाली row लेंगे row 1 से expand करें तो row 1 तो लेंगे नहीं लाज्ट का कॉल्म लेंगे तो हमारा पज़े 2, 1, 5, 4 अब इसे solve करते हैं तो यहाँ है 1 1 into minus 9 minus 4 into में minus 3 minus 1 2 into में minus 9 minus 5 into में minus 3 plus यहाँ minus 2 2 into में 4 minus 5 into में 1 अब इसे solve करते हैं यहाँ 1 1 into minus 9 is minus 9 minus minus plus 4 3 is 12 यहाँ minus 1 2 into minus 9 is minus 18 minus 5 into minus 3 is minus 15 यहाँ minus 2 2 into 4 is 8 minus 5 इसे solve करते हैं तो यहाँ 1 into में minus 9 is 12 12 में से 9 गए तो कितना बचा 3 दोनों में से नमर कौन से बड़ा है 12 12 कियागे plus का सही न तो plus ही रहे है यहाँ minus 1 यहाँ minus 18 minus minus plus 15 यहाँ minus 2 8 में से 5 किया तो बताएगे कितना बचा बचा 3 यहाँ 1 3 minus 1 3 बचे दोनों में से नमर कौन से बड़ा 18 18 कियागे minus का सही न तो minus लगा दिया minus 2 3 से 6 यहाँ 3 बचा 3 minus minus plus का 3 minus 6 3 plus 3 6 minus 6 से 0 देखे कितना इसली आपने इसका determinant find out कर लिया बस expand किया row 1 को तो आपने row 1 को expand करके आपने कितना इसली तरीके से इसका determinant find out कर लिया जो किया आपका 0 कुछ न लिया आपने r1 से expand किया है तो r1 को आप use नहीं करेंगे ठीक है जैसे आपने 1 लिया तो यहाँ पर आपने 1 लिया तो r1 को भी छोड़ दी तो column 1 को भी छोड़ दी जी तो gap का बचा 1 4 minus 3 minus 9 यह लिया फिर आपने 1 लिया यह वाला बीच में minus को sign रखा तो यह second row का second column भी लिया तो यह यहाँ पर यह आएगा 2 5 minus 3 minus 9 फिर आपने minus 2 लिया तो r1 तो आएगा नहीं और यह बनी आएगा तो आपका matrix पर अच्छा है 2 1 5 4 यह लिया फिर आपने इसको पूरा solve के और आपका answer आगया 0 ठीक है धियान रखेगा कि जब भी हम ऐसे matrix expand करते है अगर हमने expand किया ऐसे क्या बोलता है plus minus plus minus plus minus plus minus plus जब अगर हम expand करता है r1 में तो पहले पलस फिर minus फिर plus अगर r2 में करते है तो पहले पहले प्लस फिर minus plus माइन टीक है तो यहां पर इन science का धियान रखना बहुत ज़रूरी है जो हम यहां पर use कर रहे हैं बीच में ठीक है चलिए अब next question की तरह बढ़ते हैं So question में 7 में आपको x की value find out करनी है तो पहले आपको यह दिया हुआ है तो इसको हम लिख लेते हैं 2451 is equal to 2x46x यह दूसरी की equal है यह determinant की form में है तो determinant में अगर हम 2 x 2 का determinant find out करते हैं तो हम क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करते हैं तो यह 2 x 1 minus 5 x 4 is equal to यह इसको भी cross multiplication करेंगे तो यह 2 x x minus 6 x 4 तो यह 2 x 2 minus 4 5 020 is equal to 2 x का square minus 6 4 024 20 में से 2 गया तो बच्चा है 18 इन दोनों में से number 20 20 के है कौन से माइनस का तो माइनस लगा दिए is equal to 2 x का square minus 20 यह minus 18 यह plus का 24 इतर आगया है is equal to 2 x का square 24 में से 18 के है तो पताएगे कितना बच्चा तो आपका बच्चा 6 दोनों में से number 24 24 के आगया plus का sign तो प्लस ही रहेगा ठीक है अब इस 2 को उपर multiply में denominator में लिकर आते हैं तो यह बचा 6 upon 2 is 3 x square x की value अगर हम find out करेंगे तो यह आएगा plus minus under root of 3 कुछ नहीं करा आपको determinant की form में दिया हो था 2 into 2 के order of matrix में आपने cross multiply की और अपनी x की value find out कर ली यह तो मैंने आपको बहुत इस लिया है पहले इंट्रोडक्शन वीडियो में से खाय हो है कि अगर आप determinant आपको order of matrix 2 2 दिया होता है तो आप उसका कैसे find out करेंगे वही की आपने अब इसका second part करते है so second part हमें दिया हुआ है 2 3 4 5 is equal to x 3 2 x and 5 अब इसको solve करते हैं very easy to solve वही करेंगे हम वही करेंगे हम cross multiplication तो यह है 2 into 5 minus 4 into 3 इस देर भी cross multiplication करेंगे यह आएगा x into 5 minus 2x into 3 ठीक है यह 5 2s are 10 minus 4 3s are 12 यह x into 5 is 5x minus 2x into 3 6x 12 में से 10 गे तो बचा 2 2 में से number कौन से बढ़ा 12 12 के आपको से minus के तो minus लगा दी है 5 minus 6x 5x minus 6x 6 में से 5 गे तो बचा 1x 1x 2 में से number कौन से बढ़ा 6x के आपको से minus के तो minus के तो minus के तो minus cancel होगे तो x की value हमारी क्या आ गई 2 ठीक है बहुत easy है कुछ नहीं करना 2 into 2 का determinant दिया cross multiplication करा उसको solve करा और अपनी values find out कर ली ठीक है आप next question इतरा बढ़ते है अब देखे question number 8 में भी बहुत easy आपको दिया उसने यह आपको determinant दे दिये 2 into 2 के matrix में आप इसको find out कर लीजे तो यह कैसे दिया आपको x to 18x is equal to 6 to 186 cross multiplication ही करेंगी इधर भी आप जैसे कि आपको पहले से बताया हुआ है तो यह x into x minus 18 into 2 is equal to 6 into 6 minus 18 into 2 x into x is x का square minus 18 2 से कितना होते है that is 36 6 is 36 minus 18 2 is 36 तो यह x square minus 36 36 में से 36 किया तो बचाच 0 यह x square is 0 यह minus 36 था है right hand side पे आएगा तो plus 36 हो जाएगा यह x square is equal to 36 तो हमारा x के आगया plus minus 6 मतलब हमारा कॉंसा option correct है b option हमारा correct है देखे कितना easy था बहुत easy तरीके से आपने इसको solve कर लिया और find out कर लिया बस important क्या है कि आपके basic clear होने चाहिए basic clear नहीं होंगे तो question करना मुश्किल हो जाएगा ठीक है so एक request जा लास्ट में please channel को subscribe करिए वीडियो को like करिए और share करिए पने parents का नाम रौशन करिए खों मल लगा के पढ़ाई करिए देश का नाम रौशन करिए और अच्छे तरीके से मल लगा के पढ़ाई करिए अपने comment section में doubt लिगना दुखले मत बूलिए और फिर से एक बार request जाए कि subscribe ज़रूर करिए